पाकिस्तान ने देखा जब हम ऊपर पहुँच गए हैं तो उनकी सरगर्मियाँ बढ़ी और उन्होंने उस पोस्ट पे हमला करने की सोची थी। अब हमारे पास सिर्फ़ एक ही हथियार चल रहा था जो वो हमने स्टोव पे रखा था। तो मेरे मुँह से ब्लड आने लगा। खैर मैंने खोला उसको किसी तरह से रॉकेट लॉन्चर लगाया और मैं खड़ा हो गया।
रात की धड़कन जब तक जारी रहती है, सोते नहीं हैं हम, ज़िम्मेदारी रहती है। नमस्कार, जय हिंद, मैं हूँ रौनक। रेड एफएम के स्टूडियो में हूँ, आप सबका स्वागत कर रहा हूँ। चल रहा है बजाओ फॉर अ कॉज, जहाँ हम कह रहे हैं we for veterans. ये एक फंड रेजर है हमारे सैनिकों के लिए। और जो शुरुआत में मैंने लाइन, जो पंक्ति, जो शेर मैंने पढ़ा, वो सरहद पर हमारी रक्षा करने वाले हर एक जवान के लिए एकदम सटीक बैठता है, क्योंकि दिन रात, सुबह दोपहर शाम, धूप बरसात, वो इस किसी भी चीज़ की फिक्र नहीं करता, लगातार हमारी रक्षा करता है। उन्हीं में से आज एक हमारे साथ रेड एफएम के स्टूडियो में है और उनका इंट्रोडक्शन, उनका परिचय मैं नहीं दूँगा, इनका परिचय इनका साहस आपको देगा। नाम है इनका Colonel Vijayant Kumar, Vir Chakra retired. Sir, Red FM पर आपका स्वागत है।
Thank you रो
सर, थोड़ा पीछे चलते हैं, तैंतीस साल पीछे, 11 अप्रैल 1989 क्या हुआ था?
रौनक 11 अप्रैल 1989 को आ, हमारी यूनिट ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया था सेंट्रल ग्लेशियर में और इस रिज लाइन के एक हिस्से में पाकिस्तान की एक पोस्ट बना दी थी जिन्होंने उसको ऑब्जर्वेशन पोस्ट बोलते हैं और वो हमारे सैनिक अड्डों पर उसके सहारे आर्टिलरी ओपी से फायर कर रहे थे।
जी।
हमें वो पोस्ट हटानी बहुत ज़रूरी थी, इसलिए वहाँ पर और कोई रास्ता नहीं था कि हम उनके ऊपर वाले हिस्से में जो वहाँ पर सबसे बड़ी चोटी थी पॉइंट सिक्स फोर ज़ीरो ज़ीरो उसके ऊपर जाने के लिए ऑपरेशन लॉन्च किया।
जी।
इसमें मेरे साथ बीस जवान थे जो जाकर एक हेलीपैड बनाना था, वहाँ से उस टॉप तक रास्ता बनाना था पहले रस्सियों से, because वो एरिया ऐसा है जहाँ पर कुछ कोई रास्ता नहीं होता है। आइस वॉल्स हैं, फ्रोज़न एरिया है, temperature minus thirty five, forty, fifty ऐसे जाते हैं।
जी।
ग्यारह अप्रैल को मुझे सबसे पहले एक चीता हेलीकॉप्टर से वहाँ उतारा गया। मैं अकेला सबसे पहला जाने वाला इंसान था जिसने जाकर वहाँ पर हेलीपैड के लिए रास्ता जगह ढूंढी। धीरे धीरे हमारे लोग आने लगे वहाँ पर और 21 अप्रैल तक जो है हमने उस पोस्ट को कंसोलिडेट किया। मेरे पास तीन या चार जवान हो गए थे।
हम्म।
तो हेली हेलीपैड पर 21 तारीख को वहाँ पर ट्रायल लैंडिंग हुई।
और ट्रायल लैंडिंग सक्सेसफुल रही, वहाँ पर हमारा सामान आया। उसके बाद हम धीरे धीरे वहाँ सामान अपना बिल्डअप कर पाए। इस बीच में पाकिस्तान ने क्या किया, वो स्लंग, अंडर स्लंग जवान लाए बिल्डअप करने के लिए।
हम्म। तो सर 19 दिन बाद, क्योंकि हमने बातचीत 11 अप्रैल से शुरू की थी, तो 19 दिन बाद यानी 30 अप्रैल 1989 को उस ग्लेशियर से दुश्मन की आवाज़ आती है और दुश्मन दुश्मन लोग चिल्लाने लगते हैं और उसके तुरंत बाद वेपन कोल्ड अरेस्ट हो जाता है। तो ये क्या हुआ और उसके बाद क्या माहौल था वहाँ पर?
तीस तारीख को सुबह वहाँ पे क्या था कि मेरे पास चार जवान थे और दो दो संतरियों की ड्यूटी लगती थी दो दो घंटे की। वहाँ पर हमने संतरियों के लिए क्या किया था कि एक बर्फ़ की वो बनाई थी ट्रेंच।
हम्म।
ट्रेंच होती है, खोद के गड्ढा बनाया जाता है जिसमें जवान खड़े हो सकते हैं और आगे आप अपना हथियार ऊपर रखते हैं, नीचे स्टोव जला के रखते हैं, तो मतलब ताकि थोड़ी गर्मी रहे। स्टोव, केरोसिन का स्टोव जलता है नीचे।
थोड़ी गर्मी रहे पैर के पास के।
उसमें से एक लड़का सोए जा रहा था, वो मेरे साथ पुराना, मैं बताना चाहूँगा, उसका नाम था लांस नायक प्रेम सिंह, और वो मेरे साथ आठ नौ साल से मेरा बडी था।
हम्म।
वो बोलता है सर मेरे को कल लेटर आया है कि मुझे लड़का पैदा हुआ है। मैंने की वाह ये तो बहुत खूबसूरत बात है। मैंने की जाके फिर तो दावत लेंगे, हम ऐसी बात करते हैं। और संतरी की ड्यूटी चेंज हुई, सिपाही सरदार सिंह और एक लांस नायक कमलेश्वर, ये दोनों जो है वापस आए।
जी। वापस आए।
इस बीच में करीब छः दस या छः पंद्रह की बात है, टक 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 आवाज़ आया। हमारा संतरी जो था ये राम प्रेम दा प्रेम सिंह, ये चिल्लाया दुश्मन दुश्मन। मैं खड़ा हुआ, मैंने देखा चार से पाँच उनके लोग वो उससे फायर कर रहे हैं और हमारा ये लड़का लांस नायक प्रेम सिंह, इसकी लाइट मशीन गन जो है ये कॉक करने के, लेकिन लाइट मशीन गन चली ही नहीं।
हम्म।
वो अगर कॉक हो जाती और उससे एक बार फायर हो जाता तो वो उड़ा देता उनको, लेकिन वो हथियार नहीं चला। जैसे ही ये हमला हुआ तो फिर मैंने सामने वाले टेंट में उठा के रॉकेट लॉन्चर उठा लिया, रॉकेट लॉन्चर लगाया और मैं खड़ा हो गया। और जैसे ही रॉकेट लॉन्चर उठा के मैंने फायर लिया और वो रॉकेट लॉन्चर उनके बीच में से निकल गया। तो वो तीन चार जो शुरू में अटैक में आए थे, उनका ऑफिसर भी था एक, वो पहले इस बीच में दूसरा मैंने राउंड भरा, मैंने कि जल्दी निकलो। तो वो जो हथियार हमने गर्म करने के लिए रखा हुआ था वो लड़के लेकर वो जगह पकड़ने के लिए गए उनकी।
हम्म।
और इस बीच में मेरा रेडियो सेट पे भी ध्यान नहीं गया कि मैं रेडियो सेट पे उठा के नीचे बात करूं। और नीचे जैसे रेडियो सेट में बात नहीं की तो वो लोग घबरा गए थे हमारे नीचे वाले कि ये क्या हुआ।
हम्म।
पीछे से किसी ने बोला कि उन्होंने देखा कि चारों तरफ से घेर लिया है उन्होंने तो मा, कि मार दिया कि ये पोस्ट कैप्चर हो गई। नीचे ये मैसेज चला गया कि ये लोग गए, ये पोस्ट चली गई। तो जो आर्टिलरी का फायर मैंने लिया था उसी के हिसाब से वो फायर मेरे ऊपर शिफ्ट करने वाले थे।
तो उन्होंने शुरू में, अब जब अपनी पोस्ट चली जाती है तो आप ये नहीं सोचते कि भाई पोस्ट के बाद वो अगली मेन पोस्ट पे आने वाले थे।
हम्म।
मैं तो पोस्ट के आगे था 500 मीटर। तो उन्होंने फायर ड्रॉप करना शुरू किया कि इस पोस्ट के ऊपर डालो, अब यहाँ पे आ गए ये लोग। लेकिन जैसे ही मेरे को लगा कि उन्होंने पहला राउंड फायर किया, वो उसी जगह गया जहाँ मैंने रजिस्टर किया था। जब मैंने ध्यान आया कि अरे नीचे तो फायर हमारा शुरू हो गया, तब मैंने उठाया रेडियो सेट। मैंने बोला मैं विक्टर, वो अपने जो लैंग्वेज होती है उसमें हमारी कोड लैंग्वेज होती है उसमें बोला विक्टर। तो बोले confirm Victor you are alive. मैंने मैं बोल रहा हूँ विक्टर, मुझे उनको विश्वास नहीं हुआ कि मैं ज़िंदा। उसके बाद मुझे जो बताते हैं लोग कि नीचे जो हमारे जवान हताश हो गए थे कि भाई ये पोस्ट चली गई, तो आर्टिलरी के जवान जो फायर करने वाले थे इतने जोश के साथ उन्होंने राउंड भरे, कहते भारत माता की जय और लगा ठोको।
हम्म।
फिर दबा के उन्होंने फायरिंग कराई।
जी।
उस राउंड, उस रात को करीब एक हज़ार राउंड फायर हुआ होगा वहाँ पर बोफोर्स का। और बोफोर्स का एक राउंड कितना लीथल होता है ये आप नहीं जानते हो, जिधर पड़ता है आसपास सब उड़ा देता है। इस बीच में उनका एक ग्रुप रेंगता हुआ साइड से आया और वो ल, ल, मतलब जो रैंक के आया तो हमारा जो लांस नायक की प्रेम वो था सरदार सिंह सिपाही जो पकड़ा था जगह उस हथियार के, उसने उनके माथे पे गोली रख के मारी है, मतलब साइड से।
हम्म।
ये ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो हुई उस रात को, आप मानोगे नहीं कि आँखों आँखों में जो पानी होता है ना वो जम जाता है। आपकी आँख में जो पानी होता है वो जम जाता है, तो आपको देखने के लिए भी पलक को तोड़ना पड़ता है ताकि आपको दिखाई दे। और ये सारा हमला करीब चलता रहा एक डेढ़ घंटे तक उन्होंने कोशिश करी, लेकिन जिस तरह से हमारी फिर लाइट मशीन गन चालू हो गई, ऊपर से मशीन गन चालू हो गई, हमारा इतना फायर आना शुरू हो गया, वो टूट गए। लास्ट में मैं गया, मैंने कि जाने से पहले देख तो लेता हूँ, वहाँ पे रोप अप करके जाते हैं आप ना, जो क्लाइंबिंग रोप होती है वो बाँध के आप अपने साथ जाते हैं।
जी।
मैं आगे जाके देख के आया तो उन्होंने क्या किया था, एक रस्सी बांधी थी और वो रस्सी का बेस बना दिया था, तो उस रस्सी को पकड़ के उसमें हल्की सी मूवमेंट आ रही थी।
हम्म।
मैंने कि ये फिर चढ़ रहे, ये बात थी करीब आठ साढ़े आठ। तो जो हमारे पास वो नाइफ़ होता है ना वहाँ पर वैसा वाला दूसरा कमांडो नाइफ़ टाइप होता है, वो उससे फिर मैंने वो रस्सी काटी। तो वो जब चढ़ते आ रहे थे, दो से तीन आदमी थे, जब वो रस्सी कटी तो वो साइड में रोल करते हुए दिखाई दिए मेरे को, कहाँ गए पता नहीं।
और सर तीस तारीख की की बात ही आप बता रहे हैं और फिर छः दिन बाद पाँच मई को थर्ड डिग्री फ्रॉस्ट बाइट हो जाती है आपको। ये ये क्या था और फिर इसको कैसे टैकल किया गया?
ये मैं बता रहा था ना, रात को उधर स्नोफॉल और ब्लिजर्ड शुरू हो गया, लगातार तीन चार दिन तक वो बर्फ़ पड़ती रही। और हमारे पोस्ट पे जहाँ पे हम मेन पोस्ट पे पहुँचे वहाँ पर पाँच फुट बर्फ़ पड़ गई थी, चार चार तारीख तक।
चार तारीख।
फ्रॉस्ट बाइट होने से आपके टिश्यूज़ मरने लगते हैं, सेल्स ऊपर के मर जाते हैं। तो ये हादसा हुआ मेरे साथ नहीं, मेरी टीम में जो एक तो हमारे शहीद हुए, उसके अलावा जो चार लोग थे, चार में से तीन लोगों को ये फ्रॉस्ट बाइट था, क्योंकि पूरा फ्रॉस्ट बाइट, हाथ दोनों हमारे ख़राब हो चुके थे, आगे से सारी उंगलियां और कुछ पोर्शन ये हड्डी का भी कटा, वो दे लॉस्ट देयर लिम्स। और आ, मेरे दोनों पैरों में चिलब्लेन्स था। तो ये काम जो है फ्रॉस्ट बाइट उससे हुआ पाँच तारीख तक। अब इस बीच में हमारे लिए एक रीइंफोर्समेंट आ रही थी, एक जेसीओ और नौ जवान की, और इतना जो फायरिंग हुआ इसमें हुआ, इसमें अवलांच ट्रिगर हो गया और ये सारी जो रीइंफोर्समेंट आ रही थी हमारी पोस्ट के लिए वो उसमें दब गई। तो वो हमारे सूबेदार भाग सिंह और उनके साथ नौ जवान और वो एक ब्लिजर्ड में दब, उसमें अवलांच में दब गए थे, जो बाद में उनकी बॉडीज़ एक डेढ़ महीने बाद मिली।
अवलांच में।
ये छः पाँच तारीख को, छः तारीख को जब मौसम खुला तो सबसे पहले उन्होंने हमें इवैक्यूएट किया वहाँ से और हमको बेस कैंप में लाया गया। और बेस कैंप में जब हम गए, वहाँ पर नीचे सारे ऑफिसर्स, पूरे एयरफोर्स के ऑफिसर्स, वो सारे जो देख रहे थे कि ये लोग आए हैं जिन्होंने ये सारा काम किया, सारे मतलब जो बेस कैंप में लोग थे सब जमा हो गए थे कि ये लोग आ गए हैं जो वहाँ पर थे। क्या वेलकम हुआ था मेरा, मैं जानता हूँ उस बात को, कितना खुशी हुई थी हमें इस बात की।
मैं लोगों से भी अपील करना चाहूँगा जो इस वक्त सुन रहे हैं और जो इस बातचीत को देख रहे हैं, आप भी प्लीज़ बजाओ फॉर अ कॉज का हिस्सा बने और वी फॉर वेटरन्स इस इस इनिशिएटिव में आप भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। के एस बी की वेबसाइट पर जाएं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक इस वक्त दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप जा सकते हैं और कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। और एक मैसेज भी ज़रूर छोड़िएगा कमेंट सेक्शन में, इस बातचीत को सुनने के बाद आपके मन में सबसे पहले क्या विचार आया? सर, चलते चलते लोगों से आप क्या अपील करना चाहेंगे? हालांकि हमने लोगों से कहा है वो कंट्रीब्यूट ज़रूर करें, लेकिन एक लास्ट थॉट जिसके साथ आप लोगों को छोड़े जाना।
अपने देश की सेना के ऊपर गर्व करिए, सेना आपका भरोसा है। किसी भी कहीं पे भी कुछ भी हो जाए, दंगा हो जाए, सब हो जाए, सब बोलते हैं सेना को बुला दो, सेना आ जाती है तो सबको संतोष हो जाता है।
जी।
कहीं पे भूकंप आ जाता है, सब हो जाता है, बोला सेना को बुला लो। तो जब आप सेना के ऊपर इतना विश्वास करते हैं तो उनके लिए आप जो करना चाह सकते हैं करिए।
Thank you, thank you very much sir, आप रेड एफएम के स्टूडियो में आए, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you Raunak, it was a pleasure meeting you. Thank you,
Thank you, thank you very much sir. और एक बार पूरे रेड एफएम की तरफ से और जितने भी लोग दिल्ली एनसीआर में या उसके बाहर से भी देख रहे हैं या सुन रहे हैं, उनकी तरफ से और एक बार शुक्रिया। जय हिंद सर।
thank you.